नमस्कार, शुरू करने जा रहे हैं रामचंद्र श्रृंखला किताब एक, राम इक्ष्वाकु के वंशज, जो कि लिखी गई है अमीश द्वारा। राम राज्यवासी, अपना मस्तक ऊँचा रखो, न्याय के लिए लड़ो, सबको समान मानो, कमज़ोर की रक्षा करो, धर्म को सबसे ऊपर जानो, अपना मस्तक ऊँचा रखो, तुम राम राज्य के वासी हो। अध्याय एक, चौंतीस सौ ईसा पूर्व गोदावरी नदी के समीप भारत। अपने लंबे, कसे और मज़बूत शरीर को झुकाते हुए राम नीचे को हुए, अपना वज़न दाहिने घुटने पे डालते हुए उन्होंने धनुष को मजबूती से थामा। बाण को सही जगह लगाया, लेकिन वह जानते थे कि कमान को पहले ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए। वह अपनी मांसपेशियों पर तनाव नहीं डालना चाहते थे, उन्हें सही समय का इंतज़ार करना था। हमला अकस्मात होना चाहिए। दादा, वह जा रहा है, लक्ष्मण ने अपने बड़े भाई से फुसफुसाते हुए कहा। राम ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, उनकी आँखें शिकार पे टिकी थी। हल्की हवा उनके उन खुले बालों को हिला रही थी, जो सिर पे बंधे जूड़े में आने से रह गए थे। उनकी अस्त व्यस्त रोएदार दाढ़ी और सफ़ेद धोती हवा के साथ ताल मिला रही थी। राम ने हवा की दिशा को समझते हुए अपना कोण सही किया। उन्होंने शांति से अपना सफ़ेद अंग वस्त्र अलग किया, जिससे उनके सांवले धड़ पर युद्ध के विजयी निशान दिखने लगे। लक्ष्य भेदते समय अंग वस्त्र मध्य में नहीं आना चाहिए। हिरण अचानक से निस्तब्ध हो गया। शायद उसे अनहोनी का आभास हुआ होगा। असहजता से पैर घसीटते हुए उसके हाफने की आवाज़ राम सुन सकते थे। कुछ पल बाद वह फिर से पत्तियाँ चबाने लगा। उसका बाकी झुंड थोड़ी ही दूरी पर था, जो घने जंगल की वजह से दिखाई नहीं दे रहा था। प्रभु परशुराम की कृपा से उसने अपने आभास पर ध्यान नहीं दिया। लक्ष्मण ने धीरे से कहा, प्रभु ने आज हमारे बढ़िया भोजन का इंतज़ाम कर दिया। चुप रहो। लक्ष्मण खामोश हो गए। राम जानते थे कि इसे मारना ज़रूरी है। लक्ष्मण और स्वयं राम अपनी पत्नी सीता के साथ पिछले तीस दिनों से जंगल में भटक रहे थे। मलयपुत्र प्रजाति के कुछ और लोग भी थे, अपने सरदार जटायु के नेतृत्व में उनके साथ थे। जटायु ने कहा, किसी अनहोनी की आशंका से उन्हें उनका पिछला स्थान छोड़ने पर मजबूर किया गया था। शूर्पणखा पर विभीषण से हुई चिंताजनक मुलाकात का कुछ तो परिणाम आना ही था। आखिरकार वे लंका के राक्षस राजा रावण के सहोदर थे। रावण निश्चित रूप से उस अपमान का बदला लेगा। लंका का शाही खून यूँ व्यर्थ नहीं जाएगा। दंडकारण्य के पूर्व से होते हुए घने दंडक वन में वे गोदावरी के साथ साथ सफ़र कर रहे थे। उन्हें यकीन था कि सहजता से उनके स्थान की पहचान करना संभव नहीं होगा।
नदी से दूर रहने का मतलब होता है कि वे शिकार का मौका गवा देते। रघु के वंशज, रघुकुल के दीपक, अयोध्या के राजकुमार राम और लक्ष्मण क्षत्रिय थे। वे कंदमूल खाकर ज़्यादा दिनों तक गुजारा नहीं कर सकते थे। हिरण स्थिर था, कोमल पत्तियों को चरने की खुशी में खोया हुआ। राम जानते थे, यही वो पल है, बाएँ हाथ में पकड़े हुए धनुष की कमान को उन्होंने दाहिने हाथ से खींचा, लगभग अपने अधरों तक। कोहनी को ऊँचा उठाया ज़मीन के समांतर, ठीक वैसे ही जैसे उनके गुरु महर्षि वशिष्ठ ने उन्हें बताया था। कोहनी कमज़ोर है, इसे ऊँचा करो। भार को पिछली मांसपेशियों पर डालो, पीठ मज़बूत होती है। राम ने कमान को थोड़ा और खींचा और फिर तीर छोड़ दिया। भाले सी तेज से तीर पत्तों के बीच से होता हुआ हिरण की गर्दन में जा धसा। वह उसी क्षण खत्म हो गया। फेफड़ों में भरे खून की वजह से वह जरा मिमियाया भी न पाया। मांसल शरीर के बावजूद लक्ष्मण पूरी तेज़ी से उस ओर बढ़ गए। चलते ही चलते उन्होंने अपनी कमर पेटी से कटार निकाल ली। पल भर में ही वह हिरण के पास पहुँचे और पूरे बल से वह कटार उसके दिल को भेदते हुए पसलियों में उतार दी। हे निर्दोष जीव, तुम्हारी हत्या के लिए मुझे क्षमा करना। उन्होंने शिकारियों द्वारा कही जाने वाली प्राचीन क्षमा को दोहराते हुए स्नेह से उसके सिर पे हाथ फेरा। तुम्हारी आत्मा को पुनः जीवन मिले और तुम्हारा शरीर मेरी आत्मा का पोषण करे। जब तक लक्ष्मण तीर बाहर निकाल रहे थे, राम भी वहाँ आ पहुँचे। लक्ष्मण ने तीर साफ़ किया और उसके स्वामी को लौटा दिया। यह अभी और काम आ सकता है, उन्होंने धीरे से कहा। राम ने तीर को तरकश में रखते हुए आसमान की ओर देखा। पक्षी खुशी से चहचहा रहे थे। हिरण को अपने समूह को कुछ खबर देने का भी समय न मिला। उन्हें आभास नहीं था कि उनके किसी अपने की मृत्यु हो गई थी। राम ने प्रभु रुद्र की प्रार्थना करते हुए उनका धन्यवाद किया। अब उन्हें यहाँ से जल्द से जल्द निकल जाना चाहिए था। राम और लक्ष्मण घने जंगल के बीच अपना रास्ता बनाते हुए चल दिए। राम आगे चल रहे थे। उनके कंधे पे मज़बूत लाठी का आगे का सिर था, जबकि लक्ष्मण पीछे लाठी का दूसरा सिरा कंधे पे उठाए थे। हिरण लाठी के मध्य में लटका हुआ था, उसके चारों पैर मोटी रस्सी से उस पे बंधे थे। वाह, कितने दिनों बाद बढ़िया भोजन करने को मिलेगा, लक्ष्मण ने कहा। राम के चेहरे पे एक मुस्कान खेल गई, लेकिन वो चुप रहे। लेकिन हम इसे अच्छी तरह से पका नहीं सकते ना दादा? नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। घने धुएँ से किसी को हमारी स्थिति का पता लग सकता है। क्या हमें अभी भी सावधानी बरतने की ज़रूरत है? उन्होंने कोई हमला नहीं किया है, शायद वो हमारा पता नहीं लगा पाए हैं। हमें कोई हमलावर भी तो नहीं मिला है ना? उन्हें कैसे पता लगेगा कि हम कहाँ हैं? दंडक वन अथाह है।
हो सकता है तुम सही कह रहे हो, लेकिन मैं कोई खतरा नहीं लेने वाला, हमें सुरक्षा का ख्याल रखना चाहिए। लक्ष्मण शांत हो गए, हालाँकि वज़न से उनके कंधे झुकने लगे थे। यह कंदमूल खाने से तो बेहतर होगा, राम ने बिना पीछे मुड़े हुए कहा। यकीनन, लक्ष्मण ने सहमति जताई। भाई खामोशी से चलने लगे, दादा कुछ तो गड़बड़ है, समझ नहीं आ रहा है क्या, लेकिन कुछ तो हुआ है, शायद भरत दादा। लक्ष्मण, राम ने सख्ती से डांटा। भरत राम के अनुज थे। उनके पिता दशरथ ने राम को वनवास दिए जाने के बाद उन्हें अयोध्या का युवराज घोषित कर दिया था। दूसरे अनुज शत्रुघ्न और लक्ष्मण जुड़वा थे, लेकिन अपनी भ्रात्य भक्ति के चलते वे अलग हो गए। शत्रुघ्न भरत के साथ अयोध्या में ही रुके, जबकि लक्ष्मण ने बेझिझक भाई राम के साथ आने का फैसला कर लिया। असहनशील लक्ष्मण को भरत पर भरोसा करने के राम के फैसले पर संदेह रहता था। उन्हें लगता था कि अपने आदर्शवादी भाई को भरत की छिपी राजनीति के बारे में आगाह करना उनका कर्तव्य था। जानता हूँ दादा कि आप यह नहीं सुनना चाहते, लक्ष्मण अपनी बात पे अड़िग थे, लेकिन मुझे भरोसा है कि वह अवश्य ही हमारे खिलाफ कोई साजिश कर रहे हैं। ठीक है, हम इसकी तह तक जाएँगे, राम ने लक्ष्मण को टोका। लेकिन अभी हमें दोस्तों की ज़रूरत है। जटायु का कहना सही है, हमें मलयपुत्र के पड़ाव तक पहुँचना ही होगा। कम से कम उनसे मदद की उम्मीद की जा सकती है। मैं नहीं जानता कि किस पे भरोसा किया जा सकता है दादा। हो सकता है वो गिद्ध पुरुष हमारे दुश्मनों से मिला हुआ हो। जटायु नागा था, विकृतियों के साथ जन्मी प्रजाति से। राम जटायु पे भरोसा करते थे, इसके बावजूद कि नागाओं को सप्त सिंधु की घृणित और बहिष्कृत प्रजाति माना जाता था। सप्त सिंधु सात नदियों का प्रदेश, जो नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित था। उसके नागाओं की तरह जटायु भी विकृतियों के साथ पैदा हुआ था। जटायु के चेहरे पर आगे को उठी हुई हड्डी थी, जो किसी चोंच का आभास देती थी। उसका सिर गंजा था, लेकिन चेहरा घने बालों से घिरा था। यथापि वह इंसान नहीं था, लेकिन देखने में वो गिद्ध जैसा प्रतीत होता था। सीता जटायु पे भरोसा करती है, राम ने कहा। यथापि यह पहले से स्पष्ट था। मुझे जटायु पे भरोसा है और तुम्हें भी करना चाहिए। लक्ष्मण चुप हो गए और दोनों भाई चलते रहे। लेकिन आपको भरत दादा के बारे में सोचना असंगत क्यों लगता है? राम ने हाथ उठाकर लक्ष्मण को चुप रहने का इशारा किया। सुनो, लक्ष्मण ने कानों पे ज़ोर दिया। उनकी रीढ़ में एक सिरहन सी दौड़ गई। राम ने मुड़ के लक्ष्मण की ओर देखा। उनके चेहरा डर से पथरा गया था। वे दोनों उसे सुन सकते थे। एक डरी हुई चीख, वह सीता की आवाज़ थी। दूरी की वजह से आवाज़ क्षीण थी, लेकिन स्पष्ट था। वह सीता की आवाज़ थी। वह अपने पति को बुला रही थी। राम और लक्ष्मण हिरण को छोड़ के अधीरता से आवाज़ की दिशा में दौड़ पड़े। वे अभी भी अपनी कुटिया से कुछ दूर थे।
सीता की आवाज़ चहचहाते पक्षियों से पार सुनी जा सकती थी। राम! उन्हें अब संघर्ष की आवाज़ें भी सुनाई देने लगी, धातु रगड़ने की। राम जंगल में बेतहाशा भागते हुए चिल्लाए, सीता सीता! लक्ष्मण ने लड़ने के लिए तलवार खींच ली। राम! उसे छोड़ दो। राम की आवाज़ में क्रोध का कंपन था। उनकी गति हवा से भी तेज थी। राम! राम की पकड़ धनुष से मज़बूत हो गई थी। कुटिया से अब वह महज कुछ पल के फासले पे थे। सीता! राम, सीता की आवाज़ मध्य हो रही थी। अनिष्ट की संभावना को नकारते हुए राम उसी गति से दौड़ रहे थे। उनका दिल जोरों से धड़क रहा था। मन में चिंता के बादल घुमड़ रहे थे। उन्होंने पंखों के घूमने की घड़ंप घड़ंप आवाज़ सुनाई दी। इस आवाज़ को वह अच्छी तरह पहचानते थे। यह रावण के पुष्पक विमान की आवाज़ थी। नहीं, राम चिल्लाए। उन्होंने भागते हुए धनुष की कमान खींच ली थी। आँसू उनके गालों पे लुढ़क आए। दोनों भाई कुटिया तक पहुँच गए थे। वह पूरी तरह से उजड़ी हुई थी। चारों ओर खून ही खून फैला हुआ था। सीता! राम ने ऊपर देखा और पुष्पक विमान की ओर तीर छोड़ दिया, जो तेज़ी से आकाश की ओर बढ़ रहा था। अपनी तीव्र गति की बदौलत वह पहले से सुरक्षित दूरी तक जा पहुँचा था। लक्ष्मण ने पागलपन से पूरी कुटिया छान मारी। मरे हुए सैनिकों के शरीर वहाँ बिखरे हुए थे, लेकिन सीता कहीं नहीं थी। राजकुमार राम राम उस दुर्बल आवाज़ को पहचान गए। वह खून में लिपटे उस नागा के शरीर की तरफ़ बढ़े। जटायु? बुरी तरह से घायल जटायु कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। वह क्या? रावण अपहरण उनको? क्रोध से तमतमाए हुए राम ने आकाश की तरफ़ देखा। उन्होंने तड़पकर आवाज़ लगाई, सीता! इस भाग में इतना ही। मिलते हैं अगले भाग के साथ अगली वीडियो में। Till then take care.